Hello everyone, welcome to Lawyers Gyan official YouTube channel.
तो कैसे हैं आप लोग? आज ये वीडियो हमारी गेट लॉयर्ड प्लेलिस्ट के लिए है, जिसमें हम बात करते हैं जनरल law के बारे में जो लोगों को पता होने चाहिए। तो इस वीडियो में हम बात करेंगे कुछ आठ ऐसे law के बारे में, legal rights के बारे में जो औरतों के, मैरिड वुमेन के पास हैं और उन्हें इन बारे में पता होना चाहिए। तो बात यह है कि एक शादी क्या है? शादी एक ऐसा बंधन है जिसमें दो लोग बनते हैं और फैमिली और सोसाइटी के लिए बहुत अच्छी चीज़ होती है और अच्छा जी जीते हैं। कुछ लोगों के लिए ये बहुत अच्छे से बीत जाती है और कुछ लोगों को बहुत परेशान कर जाती है। तो और हमारे सोसाइटी में बहुत सारी औरतें हैं जिनको बहुत सारी दिक्कतें आती हैं शादी में, इन मैरिज। तो हम उसी के लिए थोड़ा सा एक वीडियो बना रहे हैं जिसमें हम बात करेंगे उनके राइट्स के बारे में जो उन्हें पता होने चाहिए, जो वो एक्सरसाइज कर सकती हैं, जो यूज़ कर सकती हैं। तो इसमें पहला राइट है right to live in matrimonial home और हस्बैंड्स हाउस, मतलब अपने पति के घर में रहने का अधिकार। एक वाइफ को, मतलब मैरिड वुमेन को पूरा पूरा हक है, पूरा अधिकार है कि वो अपने पति के घर में या अपने सास ससुर के घर में वो रह सकती है। अगर उनका पति मर भी चुका है फिर भी वो उस घर में रह सकती हैं, या अगर तलाक फाइल हुआ है, तलाक मिला नहीं है मगर तलाक फाइल हो चुका है, तब भी वो उस घर में रह सकती हैं जब तक उनको कोई और जगह नहीं मिल जाती, या अगर वो कहीं और नहीं रहना चाहती, उसी घर में रहना चाहती, तो वो उस घर में भी रह सकती हैं जब तक तलाक नहीं हो जाता। तो ये उनके राइट्स हैं। दूसरा आता है राइट टू डिवोर्स। एक married woman, a wife, can file a divorce under section 13 of the Hindu Marriage Act, और उनको ये तलाक फाइल कर सकती हैं और उनको ये तलाक मिल भी जाएगा without the consent of her husband. मतलब अगर हस्बैंड ने कंसेंट नहीं दिया, म्यूचुअल कंसेंट से डिवोर्स नहीं हो रहा है, फिर भी उन एक औरत तलाक ले सकती है on the grounds of cruelty और फिजिकल और मेंटल टॉर्चर और इनफिडिलिटी एटसेट्रा एटसेट्रा। और वो section 125 of CRPC criminal procedure code वो मेंटेनेंस भी डिमांड कर सकती है पति से। दूसरा, सॉरी, तीसरा राइट है ownership right. Under section 14 of Hindu Succession Act and section 27 of Hindu Marriage Act, a woman can demand the right and ownership of a property. अगर उनके लिए कोई प्रॉपर्टी है, उनके नाम पे की गई है, और अगर कुछ लफड़ा हो जाता है तो वो एक प्रॉपर्टी पे अपना ओनरशिप का राइट एक्सरसाइज कर सकती हैं।
Right to custody of a child, ये सबसे इम्पोर्टेंट है और सबको पता भी होता है, बट फिर भी बता रहे हैं। एक औरत के पास अपने बच्चे को अपने पास रखने का पूरा पूरा अधिकार होता है, खासकर वो बच्चा अगर पाँच साल से कम एज का है तो वो बच्चा उन्हीं के पास ही रहेगा, किसी भी हाल में पिताजी को नहीं दिया जाएगा। तो ये एक राइट है। और वो बिना किसी लीगल ऑर्डर के अपने पास वो बच्चा रख सकती हैं, और अगर कोई डिस्प्यूट अराइज होता है, कुछ होता है, तो कोर्ट का डिसीजन तो फाइनल होगा ही, बट तब तक बच्चा उन्हीं के पास रहेगा, क्योंकि एक माँ तो माँ होती है। इसके बाद आता है राइट टू ABORTION. एक ABORTION का भी राइट होता है वुमेन के पास, जो वो अपने पति या इन लॉज की परमिशन के बिना भी बच्चा अबॉर्ट करा सकती हैं अंडर फ्यू सर्कमस्टेंसेस। उसके लिए थोड़ा मेडिकल टर्मिनेशन प्रेगनेंसी एक्ट जो है उसके अकॉर्डिंग चलना पड़ेगा। तो 24 वीक्स के पहले पहले तक वो प्रेगनेंसी अबॉर्ट करा सकती हैं अपनी, और कुछ स्पेशल सर्कमस्टेंसेस में 24 हफ्तों के बाद भी, 24 वीक्स के बाद भी वो प्रेगनेंसी को अबॉर्ट करा सकती हैं। फिर आता है प्रॉपर्टी का right. After the 2005 amendment of the Hindu Succession Act 1956, a daughter, whether married or not, has a right to equal, equal right on the father's property. और सिमिलरली अपने पति की प्रॉपर्टी पे भी उनका अधिकार होगा अगर उनके पति ने उनको कोई विल बना के निकाला नहीं है तो। और अगर उनके पति ने दूसरी शादी की है और उनसे तलाक नहीं लिया है तो भी उनके ऊपर पू-, उनका पूरा प्रॉपर्टी पे अधिकार रहेगा। अगर तलाक हो जाता है तो फिर तो मेंटेनेंस वेंटेनेंस जो भी कोर्ट बोलेगा उतना हक रहेगा। अगर तलाक नहीं हुआ है तो फिर पूरा हक उन हस्बैंड की प्रॉपर्टी पे एक औरत का ही है। DOMESTIC VIOLENCE ACT, उनके पास एक MARRIED WOMAN के पास पूरा अधिकार है राइट टू DOMESTIC VIOLENCE, मतलब right to report against DOMESTIC VIOLENCE. ये हो सकता है अंडर DOMESTIC VIOLENCE ACT 2005। तो she can file a complaint against her husband or in-laws for physical or mental or emotional, sexual or any kind of abused. अब आता है लास्ट राइट जो हम बता रहे हैं इस वीडियो में, वो है right to report against DOWRY and harassment. ये होगा DOWRY PROHIBITION ACT 1961 के अंदर। इसमें वुमेन, वो औरत से, मतलब शादीशुदा औरत से या उसके माँ-बाप से, अगर लड़के, लड़का, पति या उनके माँ-बाप, सास ससुर अगर जायदाद मतलब कुछ भी DOWRY में कुछ भी मांगते हैं तो वो इस चीज़ को रिपोर्ट कर सकती हैं। और अगर उनको हरास किया जाता है तो भी वो रिपोर्ट कर सकती हैं अंडर सेक्शन 304B and 498A। Please follow us on social media. If you have any queries, please DM us. You can ask any question, any query on social media.
Thank you for watching this video. Please subscribe to our channel for.